हम दूसरों से सिखते हैं वो फीर दीरे दीरे हमारी जो होम मेकिंग है ओ इजी हो जाती है परफेक्ट हो जाती है वो काम करने में हमें मज़ा आता है कोई भी पोरियत में सुस नहीं होती और अंदर से सेल्फ कॉन्फिडेंस तो बढ़ता ही है और हमारे माइड को भी अच्छा लगता है जब हमारा गर एकदम सुन्दर रहता है और हम भी एकदम और्गनाईज रहते हैं तो बस वही सारी होम कर देना एसे ही सारे वीडियो मेरी चैनल पर ओल्रेडी है और ओल्रेडी आते रहते हैं तो स्टाट करते हैं आज का वीडियो कोई भी चीज है या हमारा घर छोटा हो तो एसा नहीं है बाहर से ही हमें ओर्गनाईजर लेने पढ़ेंगे और जो भी चीजे है वो हम उसमें बहुत सारी हमारे ही घर में पढ़र होती है तो उसका उसे करके हम बहुत सारा हमारे जो चीजे में सम और तो मेरे थीज़ी वय FrederSum यह पर से लगा देंके जितना आए उतना आपको नीचे हायड करदे मIdंदा कर देना है साइड के एक उसको। जो कोर्नर के हिसाब से सेट कर देना है या आप इसमें पीनप वगेरा कर सकते हैं या नीचे इसको फसा सकते हैं जिससे की उसका लुक अच्छा आए और जो नीचे का आपका आप देख रहे जो कार्बोर का बोक्स है वो मैंने कॉल डेडी शेर किया हुआ है उसमें थोड़ा प्रिंट भी बहुती अच्छी है तो अच्छा लुक आता है और यहां पर हमें जो चीजे है कभी-कभी ही यूज होती है तो हमारा जो यह सेट अफ है वह भी बिखरेगा नहीं और यहां कोई भी चीज भी उपर भी रख सकते हैं और इसी तरह बहुत सारी हमारी बोटम इन चीजे आपको बताऊंगे बस आपको जीतना यहां पहले हम शोट करेंगे तो जितनी शोट किया पो लेंद रखने है वह इसाब से आपको इस तरह से कट कर लेना है वो फिर आप कुछ भी करना नहीं इसमें बस नीचे से फोल्ड करने नहीं वर आप चाहे तो कोई भी कर सकते हैं वो और यहाँ है जो नेट वाली लेस आती है उसका यूज करके आप यहां पर इसको सटिक कर सकते हैं यह स्टीच कर सकते हैं वो र niż आपका alla का स्वूट बनके रहा हैडी हो जाएग dus आप क्या कर सकते हैं मीडल मेंसे कट करके फिर इसमें से skirt भी create कर सकते हो या फिर आप अपने bottom से अपने daughter के लिए skirt या इस तरह का short भी create कर सकते हो इस तरह से आपको पहले क्या करना है middle में से cut कर लेना है extra fabric है उसको cut कर लेना है तो फिर आपको वही method के less वगेरा लगा दो थोड़ 25 वगेरा अंदर भी लगा दो तो अच्छा सा एक skirt का look आ जाएगा पर यहाँ पर हम मैंने खाली ये दो idea दिये है आप चाहो तो बना सकते हो मैं दूसरा यहाँ पर बनाने वाली हूँ तो यहाँ पर में जो भी हमारे कर में चीज रहती है चाहे वह electronics वह कोई भी device वगेरा हो तो क्या रहता है जो धका हुआ रहता है तो खराब नहीं होता डॉस्ट फ्री रहता है उसकी life थोड़ी बढ़ जाती है तो यहाँ पर आपको कुछ भी करना नहीं है उसके cover बाहर से लेने की ज़रूरत नहीं है जितना मेरा जो वह electronic device था उसी साब से मैंने चारो वहर से कट कर लिया है और फिर हम जो भी तीन साइड हमारी खुली हुई है उसमें मैंने stitching कर दी है मेरे पास machine है तो कर दी है वरना आप आतों से भी easily कर सकते हो तो इस तरह से हो जाएगा एक थेला जैसा बन जाएगा और य क्या है कि कोई भी बहार चाते हो तो एक थेला जैसा बन जाएगा यहां पर हम क्या करेंगी जो मेरा एक रॉम बुक है उसको मैंने कवर करने के लिए इससे बनाया है और क्या है कपड़ा स्ट्रेचेपल है तो कोई भी एड़्जस वगेरा हम easily कर सकते है और बस देखो पां आप भी नहीं करना चाहते तो बहुत सारी चीजे इसमें से आप अपना सकते हो बहुत सारी चीजे ओल्रेडी मैंने शेयर की हुई है और जब आपको बार बार इस लेपटप की जुर्रत पढ़ती है तो बस इस तरह से उपर भी खाली आप अब ढ़क सकते हैं और यहां पर मैंने जो मेरा यह टोस्टर है उसको भी ढ़कने की ट्राय की थी तो बहुत ही अच्छे से वह हो गया था क्योंकि क्या था कि श्क्रे की डिवाइस में आ जाता है तो मैंने फाइनली इसको कवर कर दिया है और मेरा क्रोंबुक वेलिए में दूसरा कुछे सचूंगी और हमारे घर में सौफ्ट टॉइस, सौफ्ट फीलो और जो चपल्स वगेरा रहती है उसको थोड़ा केर करना ज़रूरत रहती है जादा तो यहां पर पानी ले लिया है मैंने शेम्पू एड़ किया है फिर कमपोट जो फैबरिक कंडिशनर है वो एड़ किया है और फिर सा खरकेट ओस रहते ऊसार ही मैं इसमें लगा दूंगी तो क्या होगा इस तो उससोफ्ट रहेंगे उपर फिलोफी हो जाएंगे और उपर से जो भी कच्रा वगेरा है और जो भी गड़ गया है वो भी अच्छा हो जाएगा और एक्दम हमें बस इसमें डूब्ड़ो ना है और थोड़ा हाथों से गिस सकते हो आप गिसना होतो तो एकदम ही ये क्लीन हो जाता है ज्यादा एफट अगेरा लगाने की हमें इसमें जरूरत नहीं पड़ती और डिस इंपेक्टेडर भी हो जाता है अरो सारी हों मेकिन जो टिप से एकदम ही इसी है और आप अपने घर को अपने करके कोने को इस तरह से अपनाइस कर सकते हो तो ये मेरे जूस की बोटल है देखो के अपने निकालती एक अच्छा सा फ्लावर बास बनके रेडी हो गया बस आप आप आटिफीस एक लार इसमें लगा देना है और इस तरह के जो DIY हो है वह आप घर बेठे बना सकते है पर इस तरह के हम डेकर अकर आप ओनलाइन ओफ लाइन सर्च करोगे तो बहुत ही महेंगे मिलते है तो बहुत सारी चीजे एसी रहती है जो हम पर्चेस कर सकते है और बाद में उसका रियूस भी कर सकत है तो एक हमारा अच्छा सा फ्लार वास बनके रेडी हो गया है आप देख सकते हो इसमें आप एडिया भी में ने शेयर किया हुआ है तो दूसरा की सुबह उठते ही में अब तो नहाले तूबर ना क्या क्या होता है आला साती लेजीजनेस जे सब फील होता है और उपर से कपड बैसे पहनती हूँगे जैसे की पूरा दिन उसमें काम भी कर सके वीडियो का भी काम हो जाए गर का काम हो जाए उपर से कोटन का मैं ज्यादा प्रिफर करती हूँ तो वह अच्छा भी लगता है कामफर्ट भी रहता है सो यही था आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा